लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए गंसौली में कोरोना वैक्सीन सेंटर खोलने की मांग के साथ अंदोलन पर बैठे गंसाम मढवी को महानगर पालिका ने लिखेत आस्वासन दिया है कि आठ दिनों के भीतर गंसौली में नागरी आरोग्ये केंदर में कोविड वैक्सिनेशन सुरू करा दिया जाएगा इस आस्वासन के चार दिन गुजरने के बाद भी नई में मनपा की और से गंसौली में अभी तक वैक्सिनेशन सेंटर बनाने या नागरी आरोग्ये किंदर के सापना को लेकर कोई काम सुरू नहीं हुआ है इस पर अंशन कर चुके घंसाम मडवी ने कहा कि अगर वादा खिलापी हुई तो घंसौली के एक लाख रहिवासी इसके खिलाप सड़क पर उतरने को मजबूर होंगे अगर सब कुछ ठीक रहा तो हपते भर में घंसौली गाओं में दो कोवेड वैक्सिनेशन सेंटर चालू हो जाएंगे सानी बीजेपी नेता घंसाम मडवी के अंसन के बाद नौइमबई मनपा के उच्चा अधिकारियों ने लिखित आश्वासन दिया है घंसाम मडवी ने तीन मई को अपने घर से आमरण अंसन शुरू किया था उनकी मांग थी कि एक लाग की आवादी वाले घंसौली गाओं में वैक्सिन सेंटर बने और नागरी आरोग ये केंद्र खोला जाए लेकिन डेड़ साल से चल नहीं इस मांग को मनपा प्रशासन सुनने को तयार नहीं था इसलिए उन्हें अंसन पर बैटना पड़ा फिलाल उन्हें मनपा अधिकारियों का लिखित आश्वासन मिल गया है जिससे नागरीकों को बड़ी दिलासा मिली है हमने तीन तरिक को सुमवर को बेमुदत अंशन रखा था और इस अंशन की दखल लेते हुए आयुक्त साहब अतिरिक्त आयुक्त साहब और गंसली के सायक आयुक्त इनके द्वारा हमने जो तीन मांगे रखी थी कि गंसली गाव में वैक्सिनेशन की सुविदा जो हमारे बालाजी पाटी अमबो विद्याले है इसमें वैक्सिनेशन की सुविदा और कवलाली गंसली वाड करमंग तीस में जो हमारा समाज मंदिर है नविम्बै महानगर पाली का उसमें एक वैक्सिनेशन की सुविदा साथ में जो विभाग कार्याले में काफी परियाप जगा उपलब्द है तो जो आरुग्य केंदर है वो गंसली के विभाग कार्याले वाड ओपिस में लाया जाए यह तीनों मांगों का प्रशासन ने तीनों मांगे हमारी मानने की है और हमें लिकित स्वरुप में उन्होंने पत्र दिया कि यह आठ से दस दिन में हम लोग यह सब जो आपने जो बता है यह गंसों लिके नागरिकों के लिए यह हम आपका आपकी मांगे हम मानने कर रहे है बताता है कि हंसों के दोरान घंशाम मडवी ने बाला जी पाटिल विद्याले और कॉल आली समाज मंदिर में दो कोरोना वैक्सिनेशन सेंटर बनाने और वार्ड आफिस में नागरी आरोग्य के अंदर खोलने समेत कुल तीन मांगे रखी थी बीजेपी नेता गणिशनाइक, पुर्व विदहायक संधीप नाइक और पुर्व मेर सागर नाइक ने भी आयुक्त से इन मांगों पर ततकाल विचार करने का दबाव बनाया जिसके बाद अधिकारियों ने दस दिनों के भीतर सभी मागों को पूरा करने का भरोसा दिलाया हलाकि पांच दिन बीतने के बाद भी यहां कुछ भी प्रगती नहीं हुई है फिर भी घंशाम मडवी को विश्वास है कि मनपायुक्त अपना लिखित वादा जरूर पूरा करेंगे उन्होंने अभी इशारा दिया कि यदि वादा खिलापी हुई तो फिर लाखों घंशोली कर मनपा के खिलाप सड़क पर उतरने के लिए मजबूर होंगे नविम्बई के भाग्य विदाता लोक ने ते गनेज जी नाइक साब ने आयुक्त से बात की एक से मले संदिप नाइक साब ने आयुक्त से बात की और हमारे पुर्व महापूर सागर जी नाइक इन्हों ने उस पत्र को देखा समझा और उन्हों ने कहा कि ये सब जो मांगे प्रशासन ने मानने की है इसका हम सब मिलके फॉल अप लेंगे ये लोगों के सेवा के लिए आठ से दस दिन रुकने का निर्ने लिया आपके माद्यम से यही कहना चाहूंगा कि जो उन्होंने हमें लिकित सुरुप में दिया है जो उन्होंने हमें वचन दिया है कि ये आठ से दस दिन में हम लोग सब पूरा करने जा रहे है वो अपने वचन पे कायम रहे और ये गंसोली गाओ के नागरी को दिया हुआ समय से पहले ही ये सब सुविधा चालू करे यही मैं उनसे आशा करता हूँ